नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। ये जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और आने वाले एग्जाम्स में डेफिनेटली आपकी ये हेल्प करेगा। तो आज हम HP GK का सेक्शन डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप अपने टेलीग्राम से @allexam31 भी सर्च कर सकते हैं और हमें ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पर। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए डिस्कस करते हैं आज के वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, which of the following district of Himachal Pradesh does not touch Shivalik hills. ये जो शिवालिक हिल्स हैं निम्नलिखित में से कौन सा जिला ऐसा है इनको स्पर्श नहीं करता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही आंसर होगा, शिमला। शिमला जो है वो शिवालिक हिल्स को टच नहीं करता है। इसके अलावा बिलासपुर की बात करें, हमीरपुर की बात करें, कांगड़ा की बात करें, ये सभी जो है ये शिवालिक को टच करते हैं। शिमला का ध्यान रखिएगा। और भी अगर आप शिवालिक हिल्स के बारे में कुछ जानेंगे तो शिवालिक हिल्स को मानक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। मानक पर्वत कहा जाता है शिवालिक को। और अगर आप बात करें धौलाधार पर्वत की, तो धौलाधार पर्वत को मौलाक पर्वत के नाम से जाना जाता है। मानक और मौलाक में कन्फ्यूजन हो जाता है तो इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 132, यहाँ पर पूछा गया है Himalayan range Dhauladhar largely falls in the district of. तो ये जो हिमालयन रेंज धौलाधार है ये निम्नलिखित में से किस जिले में सर्वाधिक आती है? तो धौलाधार की बात अगर आप करेंगे तो ये कांगड़ा में सर्वाधिक आती है। ऑप्शन ए जो है वो सही है। अगर कभी आप धर्मशाला जाएंगे तो धर्मशाला से जो है आपको धौलाधार रेंज जो है वो बड़े करीब से देखने को मिलेगी। तो ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जो है वो ज़्यादा पड़ती है। तो ये तो आप धौलाधार के बारे में याद रखिए। इसके अलावा धौलाधार के बारे में मैंने आपको बता दिया कि मौलाक पर्वत के नाम से भी इसको जाना जाता है। अगर और भी धौलाधार की बात करेंगे कि क्या कहाँ कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में पड़ती है, तो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ती है, डिस्ट्रिक्ट मंडी में पड़ती है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में भी ये थोड़े कुछ एक एरियाज़ को टच करती है। तो ये हो गया धौलाधार के बारे में। शिवालिक के बारे में भी आपने जान लिया। 133 देखिए, which of the following district of Himachal Pradesh fall in dry temperate zone. जो कौन सा जिला है HIMACHAL PRADESH का ऐसा जो शुष्क शीतोष्ण क्षेत्र में आता है? तो ड्राई टेम्परेट जोन में जो एरिया आता है HIMACHAL PRADESH का वो कौन सा एरिया हो सकता है? वो एरिया है लाहौल स्पीति का एरिया और किन्नौर का एरिया। 133 का जो है वो ऑप्शन सी सही आंसर है, लाहौल स्पीति एंड किन्नौर। अगर आप ड्राई टेम्परेट जोन के बारे में और भी जानेंगे तो लाहौल स्पीति यहाँ पर आता है, किन्नौर यहाँ पर आता है और पांगी का एरिया भी जो है इसी में आता है। तो ये आप याद रखिएगा ड्राई टेम्परेट जोन के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following lakes is not located in Chamba district of Himachal Pradesh. ऐसी कौन सी झील इनमें से है जो डिस्ट्रिक्ट चंबा में नहीं पड़ती है? क्वेश्चन नंबर 134 की अगर आप बात करेंगे तो करेरी झील ऐसी है जो डिस्ट्रिक्ट चंबा में नहीं पड़ती है।
अगर बात करेंगे गढ़ासरू झील की, लामा झील की और खजियार झील की, तो ये जो है ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। करेरी झील के बारे में पहले जान लेते हैं। करेरी झील कहाँ पर पड़ती है? करेरी झील जो है ये पड़ती है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, कांगड़ा के धर्मशाला के समीप कहीं पर ये पड़ती है करेरी झील। अब इम्पॉर्टेंट झील्स की बात करते हैं तो पहले तो डिस्ट्रिक्ट चंबा की इंपॉर्टेंट झील्स आप जानिए। गढ़ासरू झील हो गया, खजियार झील हो गया, लामा झील हो गया, चमेरा झील हो गया, महाकाली झील हो गया, ये झीलें जो हैं ये चंबा में पड़ती हैं। अगर आप बात करेंगे कुछ और झील जैसे कि कुल्लू की इंपॉर्टेंट लेक्स होगी, तो कुल्लू की इंपॉर्टेंट लेक्स कौन कौन सी हैं? कुल्लू में आती हैं भृगु लेक हो गया आपका, सरयोलसर लेक हो गया, मंतलाई लेक हो गया, श्रृंगटिंगू लेक हो गया, ये लेक्स जो हैं आपकी आती हैं कुल्लू में। और इसी तरह अगर आप मंडी की भी बात करेंगे तो मंडी में कौन कौन सी लेक्स आती है? मंडी में कुंत भ्योग लेक आती है, कलासर लेक आती है, सुखसार लेक आती है, पराशर लेक आती है मंडी में, पंडोह झील मंडी में आती है। तो ये झीलें मंडी की झीलें हो गई। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है Pabbar is tributary of which of the following river. तो पब्बर जो है इनमें से किसकी सहायक है? अगर पब्बर की आप बात करेंगे तो पब्बर के बारे में आपको लगभग पता ही होगा कि ये यमुना की सहायक है। ऑप्शन सी यमुना जो है वो सही आंसर है। परंतु पब्बर नदी के बारे में आप कुछ और भी जान लीजिए। देखिए पब्बर जो है ये यमुना की सहायक है और ये कहाँ से निकलती है? ये चंद्रनाहन से निकलती है। पब्बर वैसे टोंस की सहायक है और टोंस जो है वो यमुना की सहायक है। अब यमुना नदी के बारे में अगर आप जानेंगे तो यमुना नदी का वैदिक नाम है कालिंदी, ये इसका वैदिक नाम है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? टोंस हो गया, पब्बर हो गया, गिरी हो गया, जलाल हो गया, बाटा हो गया, असनी हो गया, ये इसकी सहायक नदियाँ हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आप, यहाँ पर क्या पूछा गया है, the Manikaran hot water spring is in district of. तो ये जो मणिकरण गर्म पानी का चश्मा है ये कहाँ पर है? तो झरना कहाँ पर है ये मणिकरण? अगर मणिकरण की बात करेंगे तो आपको पता है कुल्लू में ये पड़ता है। ऑप्शन डी सही आंसर है। इसी तरह अगर आप बात करेंगे कसोल वाटर स्प्रिंग की, तो कसोल कहाँ पर पड़ता है? ये भी जो है कसोल वाटर स्प्रिंग जो है ये भुंतर के समीप डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है। और अगर बात करेंगे खीरगंगा की, तो खीरगंगा कहाँ पर पड़ता है? ये भी कुल्लू में ही पड़ता है। वशिष्ठ पानी की चश्मे की बात करेंगे तो ये कहाँ पर पड़ता है? ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के मनाली के समीप पड़ता है। तो ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के कुछ चश्मे हैं, इनके बारे में आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 137, यहाँ पर पूछा गया है Ribba the land of grapes is in the district of. तो रिब्बा जिसको अंगूरों की भूमि भी कहा जाता है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है? तो 137 क्वेश्चन की अगर आप बात करेंगे तो ऑप्शन सी किन्नौर जो है वो सही आंसर है। रिब्बा किन्नौर से संबंधित है।
अब Ribba the valley of grapes Kinnaur में है। लिटिल तिब्बत जो है वो किसको कहा जाता है? लिटिल तिब्बत लाहौल स्पीति को कहा जाता है। मिन्नी लहासा किसको कहा जाता है? मिन्नी लहासा धर्मशाला को कहा जाता है। लैंड ऑफ ग्रेप्स ये किन्नौर के रिब्बा में है। और valley of honey and milk किसको कहा जाता है? ये चंबा को कहा जाता है। बाकी आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बता दीजिए कि रिवर ऑफ सॉरो हिमाचल की किसे कहा जाता है, ये आप कमेंट करके बता दीजिए रिवर ऑफ सॉरो के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए 138, during first world war the Raja of Chamba Bhuri Singh. जब पहला विश्व युद्ध हुआ था तो उस दौरान चंबा के राजा जो भूरी सिंह थे उनका क्या रुख था अंग्रेजों के प्रति? तो पहला जो विश्व युद्ध था उसमें इन्होंने हेल्प की थी ब्रिटिशर्स की। तो 138 का जो है वो ऑप्शन सी सही आंसर है, हेल्प the British. अगर आप राजा भूरी सिंह की बात करेंगे तो इन्होंने जो पहला विश्व युद्ध हुआ था 1914 से लेकर 1918 के बीच, तब इन्होंने अंग्रेज़ों की सहायता यहाँ पर की थी। इन्होंने भूरी सिंह म्यूजियम जो कि HIMACHAL PRADESH का सबसे पुराना म्यूजियम भी है उसकी स्थापना भी की थी इन्होंने 1908 में, ये भी आप याद रखिए। और अगर आप बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट चंबा की कि डिस्ट्रिक्ट चंबा के अंतिम राजा कौन थे, तो डिस्ट्रिक्ट चंबा के जो अंतिम राजा थे उनका नाम था राजा लक्ष्मण सिंह। ये डिस्ट्रिक्ट चंबा के अंतिम राजा हुआ करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 139 क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है who founded Hamirpur. तो हमीरपुर की स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी? तो 139 का ऑप्शन ए सही आंसर है, राजा हमीरचंद। राजा हमीरचंद के द्वारा हमीरपुर की स्थापना की गई। देखो राजा हमीरचंद जो था वो कांगड़ा के राजा हुआ करते थे। अब ये कांगड़ा के राजा हुआ करते थे, इन्होंने जो था वो कांगड़ा पर शासन किया था 1700 से लेकर 1747 तक। हमीरचंद ने 1743 में जो था वो हमीरपुर में एक किले का निर्माण किया, जिसके बाद यहाँ पर हमीरपुर नाम एक कहलाया और हमीरपुर की स्थापना इस तरह से हो गई थी। अगर आप बात करें कि एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो एक बार एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि नदौन जो कि डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में पड़ता है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो नदौन जो है वो ब्यास नदी के किनारे बसा हुआ है। महलमोरिया एक स्थान है जहाँ पर राजा संसार चंद और गोरखाओं के बीच में लड़ाई हुई थी, वो कहाँ पर पड़ता है? तो महलमोरिया कहाँ पर पड़ता है? ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में पड़ता है। और हमीरपुर जो था वो HIMACHAL PRADESH का जिला कब बना था? तो हमीरपुर HIMACHAL PRADESH का जिला बना था 1972 में। तो ये सब आपको याद रखना है हमीरपुर के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, who was made Jagirdar of Kangra by Akbar in 1572 AD। तो 1572 में अकबर द्वारा कांगड़ा का जागीरदार किसे बनाया गया था? तो 1572 में कांगड़ा का जो जागीरदार बनाया गया था वो बनाया गया था अकबर के द्वारा बीरबल को। ऑप्शन बी बीरबल जो है वो सही आंसर है।
1572 में एक और इंसिडेंट भी हुआ था। देखो, राजा जयचंद के बेटे हुआ करते थे राजा विधिचंद। तो विधिचंद ने जो था वो 1572 में जो था वो अकबर के विरुद्ध जो था वो विद्रोह किया था। और अकबर ने क्या किया, अकबर ने जो था वो हुसैन कुली खान को कांगड़ा पर कब्जा कर उसे जो था वो राजा बीरबल को देने के लिए भेजा। तो ये थोड़ा सा आप याद रखिएगा। 141 क्वेश्चन देखिए, who was the first president of Himalayan Riyasati Prajamandal setup in Shimla in 1939। देखो, एक तो हिमालयन रियासती प्रजामंडल जिसको HRPM भी कहा जाता है, तो HRPM की स्थापना कब हुई? 1939। ये तो क्वेश्चन में क्लियर कर दिया गया है। अब इसका कहाँ पर इसको सेटअप किया गया था? शिमला में इसको सेटअप किया गया था, ये भी क्लियर हो गया। तो दो क्वेश्चन तो आपके यहीं से क्लियर हो गए। अब तीसरा क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि इसके पहले प्रेसिडेंट कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर 141 का ऑप्शन सी सही आंसर है, पदम देव। पदम देव जो था वो HRPM यानी कि हिमालयन रियासती प्रजामंडल के पहले प्रेसिडेंट बने थे। अब उसी तरह अगर बात की जाए Himalayan hill state regional council की, जिसको HHSRC भी कहा जाता है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1946 में। 1946 में HHSRC की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए 142। 142 में कहा गया है Pajhota movement was the extension of the Pajhota आंदोलन जो था ये किसका विस्तारण था? अगर पझौता आंदोलन की बात करें तो ये क्विट इंडिया मूवमेंट यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन का जो था विस्तारण था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अब क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पझौता आंदोलन जो था वो कब हुआ था, तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है 1942। तो 1942 में ये पझौता आंदोलन जो था ये हुआ था। और ये किसका एक्सटेंशन था? तो ये क्विट इंडिया मूवमेंट का एक्सटेंशन था, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 143, यहाँ पर पूछा गया है गुज्जर्स are mainly, तो गुज्जर जो है ये मुख्यतः होते हैं, चार ऑप्शंस आपके पास दी गई हैं। तो गुज्जर्स जो हैं देखो ये मुख्यतः हिंदूज भी होते हैं और मुस्लिम्स भी होते हैं। तो 143 क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही आंसर है, बोथ ए एंड बी। ये हिंदूज भी होते हैं और मुस्लिम भी होते हैं। ये जो गुज्जर जो हैं ये मुख्यतः रूप से पाए जाते हैं मंडी, कांगड़ा, सिरमौर, सोलन, चंबा में। ये हिंदू गुज्जर्स की बात है कि हिंदू गुज्जर्स मंडी, कांगड़ा, सिरमौर, सोलन, चंबा में मुख्यतः रूप से पाए जाते हैं। और मुस्लिम गुज्जर जो हैं वो मुख्यतः रूप से चंबा, मंडी, बिलासपुर, सोलन, सिरमौर यहाँ पर पाए जाते हैं। ये मतलब अधिक से लेकर कम तक इस तरह से बताया गया है कि कहाँ पर पाए जाते हैं। तो ये सब क्वेश्चंस आप याद रखिए। HP GK के क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। So that's all for today. Thank you very much for watching and listening it very patiently.